प्यारे बच्चों, LGR Study में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि गणित में अभी हम लोग दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म चैप्टर पढ़ाई कर रहे हैं और इसमें अभी जो है हम लोग प्रश्नावली तीन दशमलव चार पढ़ाई कर रहे हैं, जिसमें आप लोगों को विलोपन विधि जो है सीखना है। ठीक है, तो विलोपन विधि में प्रश्नावली तीन दशमलव चार का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो हम लोग पढ़ाई कर चुके हैं और आज जो है इसका सेकंड यानी कि दो नंबर क्वेश्चन जो है आज पढ़ने वाले हैं। दो नंबर क्वेश्चन में टोटल पाँच क्वेश्चन है, एक से लेकर के पाँच तक, तो सारे के सारे क्वेश्चन आज कवर करेंगे। आपको पता होना चाहिए कि ये सभी के सभी जो पाँच क्वेश्चन होंगे दो नंबर में, वो सभी के सभी स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है। इसमें डायरेक्ट समीकरण नहीं दिया गया है, समीकरण आपको खुद निकालना है और तब जा कर के उसको विलोपन विधि से हल करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। और दो नंबर क्वेश्चन आपके सामने में आ चुका है, इसको अब हम लोग सीखने समझने की कोशिश करते हैं, देखेंगे कि कैसे इस टाइप के क्वेश्चन को हम बनाएंगे। पहले दो नंबर में कुछ निर्देश दिया गया, उसको पढ़ लीजिए। निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरणों के युग्म बनाइए और उनके हल यदि उनका अस्तित्व है तो इस स्थिति में आपको क्या करना है, उनके हल जो है विलोपन विधि से ज्ञात कीजिए। तो इसमें दो काम हैं। पहला काम तो क्या है, देख सकते हैं कि रैखिक समीकरण युग्म बनाना है। जैसे कि आपको ये समस्या दिया हुआ है, इस तरीका के पांच समस्याएं हैं। तो इस समस्या का सबसे पहला काम क्या करना है, रैखिक समीकरण युग्म बनाना है और फिर उसको विलोपन विधि से हल भी करना है। ठीक, तो चलिए दोनों काम हम लोग करेंगे, बहुत ही अच्छा तरीका से करेंगे। शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। इस तरह से पाँच नंबर तक हम लोग क्या करेंगे, बढ़ेंगे। क्वेश्चन क्या है कि यदि हम अंश में एक जोड़ दें तथा हर में से एक घटा दें तो भिन्न एक में बदल जाती है। ये पहला कथन है। दूसरा कथन है कि यदि हर में एक जोड़ दे तो यह एक बट्टा दो हो जाती है, तो वह आपको वह भिन्न क्या है ये आपको बताना है, यानी कि भिन्न ज्ञात करना। आपको क्या ज्ञात करना है, भिन्न ज्ञात करना है। भिन्न संख्या के बारे में आप लोगों ने कई बार पढ़ा होगा कि बट्टे वाली संख्या को भिन्न संख्या कहते हैं। जैसे कि पाँच बट्टा तीन ये बट्टे वाली संख्या है तो इसको हम भिन्न संख्या कहेंगे। और भिन्न संख्या में आपको पता होना चाहिए कि ऊपर वाला को अंश कहते हैं, ऊपर वाला को अंश कहते हैं और नीचे वाले को हम लोग कहते हैं हर। नीचे वाले को क्या कहते हैं, हर कहते हैं। तो हमें आ देख सकते हैं कि भिन्न ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हमने आपको बताया था कि जो ज्ञात करने के लिए बोले वही मानना है। तो चलिए शुरू करते हैं। और जब हम हल करने के लिए इस क्वेश्चन को जाएंगे तो हमें जो ज्ञात करने के लिए बोला गया है वही क्या करेंगे, मानेंगे। लिखेंगे माना कि, माना कि भिन्न बराबर भिन्न बराबर x बट्टा वाई। हमने मान लिया कि भिन्न क्या है, x बट्टा वाई है। ये अपने मन से आप मानेंगे और आप जो भी करेंगे वो प्रश्न के मन से करेंगे। तो लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से, प्रश्न से देखते हैं कि क्या कुछ प्रश्न में बोला गया है। प्रश्न में बोला गया, देखिए अभी आपके पास भिन्न क्या है, x बट्टे वाई है। आपके पास भिन्न क्या है, x बट्टे वाई है। प्रश्न में पहली बार क्या बोला गया कि हम जो है अंश में एक जोड़ दे, जोड़ दो भाई अंश में एक, अंश यानी कि ऊपर क्या करेंगे, एक जोड़ देंगे, और हर में से एक घटा दे, तो घटा दीजिए, हर में से एक क्या करेंगे, घटा देंगे। तो बोला गया कि भिन्न एक में बदल जाता है, तो ये जो भिन्न है वो एक के बराबर हो जाएगा। किसके बराबर, एक के बराबर। हम एक को एक बट्टा एक कर देते हैं, ऐसा बोला गया है। अब इसी समीकरण को हल करके आप एक दो चर वाला रैखिक समीकरण प्राप्त कर सकते हैं। चलिए कोना कोनी गुना कीजिएगा, x प्लस वन को एक से गुना कीजिएगा तो सेम टू सेम मिलेगा x प्लस वन, क्या मिलेगा आपको, x प्लस वन मिलेगा। Y माइनस वन को एक से गुना करेंगे तो सीधा सीधा ये y माइनस वन मिलेगा। इसमें आप क्या करेंगे तो देखिए बाएं में x है, ये y लाएंगे बाएं, बाएं तो माइनस वाई होगा, और फिर दाहिने में आप ध्यान से देखेंगे तो माइनस वन है और ये प्लस वन दाहिने जाएगा तो ये माइनस वन हो जाएगा। ठीक, इस चीज़ों को हम यहाँ पर और अच्छा तरीका से क्या करते हैं, लिख देते हैं। ये x माइनस वाई जो बाएं तरफ आपको दिखाई दे रहा है उसको तो सेम टू सेम लिख लेंगे, x minus y, x minus y लिख लेंगे। और दाहिने में देख सकते हैं कि ये माइनस एक माइनस एक क्या हो जाएगा, माइनस दो हो जाएगा। इसका नाम आप दे देंगे समीकरण एक। इसका नाम क्या देना है, समीकरण एक देना है। तो ये तो पहला कथन से एक समीकरण आपको मिल गया। अब लिखेंगे पुनः, पुनः क्वेश्चन में कुछ और बोला जा रहा है उस पर आप ध्यान लगाने की कोशिश करेंगे। पुनः क्या बोला गया कि यदि हर में एक जोड़ दे, भैया आपके पास भिन्न क्या है, आपके पास भिन्न है x बट्टा वाई, x बट्टा वाई, और इसमें बोला गया कि हर में एक जोड़ दे, यानी कि हर यानी कि नीचे, ऊपर अंश होता है नीचे हर होता है, तो हर में केवल एक जोड़ने के लिए बोला जा रहा है। हर में एक जोड़ दे तो यह एक बट्टा दो हो जाती है, तो यह जो है एक बट्टा दो हो जाएगी, एक बट्टा दो के बराबर हो जाएगी, सीधा समझ लीजिए। यहाँ पर अंश में कुछ भी न तो जोड़ने के लिए बोला गया न ही घटाने के लिए बोला गया, तो हम अंश को सेम टू सेम एक्स ही रहने देंगे। अब इसको कोना कोनी गुना कर लेंगे तो आपको एक समीकरण जो है मिल जाएगा। गुना कीजिए, x को दो से गुना करेंगे तो यहाँ पर आपको दो एक्स मिलेगा, और y प्लस वन को वन से गुना करेंगे तो ये y प्लस वन मिल जाएगा। अब आप इसको और आगे तक हल कीजिए, ये दो एक्स और y को बाएं लाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस वाई, और दाहिने में ऑलरेडी वन बैठा हुआ है, तो दो एक्स माइनस वाई बराबर वन मिला, इसका नाम समीकरण आप दो दे सकते हैं। इसका नाम समीकरण क्या कर देंगे, दो दे देंगे। तो क्वेश्चन में जो बोला गया था कि रैखिक समीकरण युग्म बनाइए, तो आपने रैखिक समीकरण युग्म तो बना लिया। अब आपको इसे क्या करना है, तो विलोपन विधि से हल भी करना है। विलोपन विधि से इसको क्या करना है, हल करना है। और यही काम आपको सभी पांच क्वेश्चन में करना है। तो चलिए अब इस दोनों समीकरण को सीधा बोल दीजिए, इस समीकरण युग्म को हम लोग विलोपन विधि से क्या करने वाले हैं, हल करने वाले हैं। तो विलोपन विधि से हल करने के लिए जाएंगे तो क्या करेंगे, देखिए हम डायरेक्ट क्या करते हैं कि समीकरण दो में से घटा देते हैं समीकरण एक को। समीकरण दो में से समीकरण एक को घटाने से क्या फ़ायदा है, सो देखिए सीधी सीधी बातें हैं। हम आपको बोले थे या तो आप x को गायब करने का सोचिए या नहीं तो y को गायब करने का सोचिए। तो हमने यहाँ पर सोच लिया कि y को हमें गायब करना है। Y को गायब करने में यहाँ फ़ायदा भी है, क्योंकि देख सकते हैं कि समीकरण एक में भी माइनस वाई है और समीकरण दो में भी माइनस वाई है, यानी कि जितना समीकरण एक में है उतना ही समीकरण दो में, यानी कि दोनों बराबर है। लेकिन x को देखेंगे तो समीकरण एक में एक x है और समीकरण दो में दो एक्स है, तो ये तो बराबर नहीं है, y वाला बराबर है, चिन्ह भले ही क्या है एक जैसा है लेकिन है बराबर। तो हम उसी को जल गायब करने का सोचेंगे जो बराबर हो, क्योंकि अगर बराबर नहीं रहेगा तो हमें बराबर करना पड़ेगा गुना करके। तो हम डायरेक्ट क्या करेंगे, यहाँ पर समीकरण दो में से समीकरण एक को घटा लेंगे, ठीक है। तो हम इसी पेज पर लिखते हैं समीकरण दो माइनस एक करने पर क्या लिखेंगे हम लोग, लिखेंगे समीकरण दो माइनस एक करने पर, समीकरण दो माइनस एक करने पर करिए समीकरण दो माइनस एक। समीकरण दो क्या है, समीकरण दो है दो एक्स माइनस वाई बराबर वन, दो एक्स माइनस वाई बराबर वन है, तो यहाँ पर सेम टू सेम दो एक्स माइनस वाई बराबर हम वन लिख लेंगे। और फिर समीकरण एक क्या है, समीकरण एक है x माइनस वाई बराबर माइनस दो, एक्स माइनस वाई बराबर माइनस दो, ये आपका x माइनस वाई और बराबर माइनस दो था, तो हम सेम टू सेम लिख देंगे। लेकिन यहाँ पर क्या करना है, घटाना है, दो माइनस एक करना है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं समीकरण दो में से एक को घटाने पर। तो ये मैथमेटिकल लैंग्वेज ज़्यादा ही अच्छा रहता है मैथमेटिक्स के अंदर। हम जब घटाने के लिए जाएंगे तो याद रखिएगा नीचे का चिन्ह बदल जाएगा, ये प्लस एक्स जो है ये माइनस एक्स हो जाएगा, माइनस वाई जो है ये प्लस वाई हो जाएगा और ये माइनस भी प्लस हो जाएगा। जो प्लस होगा वो माइनस और जो माइनस होगा वो प्लस हो जाता है, ठीक। अब ये देख सकते हैं कि माइनस वाई और नीचे वाला प्लस वाई, ये माइनस काम नहीं करेगा आप, तो प्लस वाई माइनस वाई ये क्या हो गया, कैंसिल हो गया। इसी को कहते हैं विलुप्त हो जाना। क्या हो जाना, विलुप्त हो जाना। अब ये दो एक्स में से माइनस करना है एक एक्स, तो दो एक्स में से एक्स घटेगा तो ये बचेगा एक्स और बराबर कितना है, तो प्लस दो और एक कितना हो गया भैया, तीन हो गया, यानी कि एक्स बराबर आपको तीन मिल गया। ठीक है, एक्स बराबर तीन मिल गया। अब आप इसी मान को समीकरण एक या समीकरण दो में रख दीजिए, तो हम समीकरण आ, जो है हम्म, समीकरण एक में ही रख देते हैं। लिखेंगे समीकरण एक में, समीकरण एक में x बराबर तीन, x बराबर तीन रखने पर, रखने पर तो रखिए। समीकरण एक क्या है, समीकरण एक देख सकते हैं कि x माइनस वाई बराबर माइनस दो है, x माइनस वाई बराबर क्या है, माइनस दो है। तो लिखिए यहाँ पर x माइनस वाई बराबर माइनस दो। एक मिनट रुकिएगा, समीकरण दो माइनस एक किए थे, बिल्कुल ठीक है। दो एक्स माइनस वाई बराबर वन, दो एक्स माइनस वाई बराबर वन और एक्स माइनस वाई बराबर दो माइनस दो, बिल्कुल ठीक है। तो आप इस समीकरण दो में आ, समीकरण एक में x के जगह पर तीन रख दीजिए। तो आइए रखते हैं, ये जो x दिखाई दे रहा है इसके जगह पर तीन आ जाएगा, माइनस वाई है तो माइनस वाई होगा, दाहिने में माइनस दो है तो दो होगा। अब आप सीधी सीधी बात देख सकते हैं, बाएं में माइनस वाई होगा, दाहिने में माइनस दो पहले से बैठा हुआ है, और ये तीन दाहिने जाएगा तो ये हो जाएगा आपका कितना, तो ये हो जाएगा आपका माइनस तीन, कितना हो जाएगा, माइनस तीन हो जाएगा। इससे क्या हुआ तो देखिएगा, ये माइनस वाई होगा, ठीक है, अभी रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। माइनस दो और माइनस तीन ये हो जाएगा माइनस पाँच, माइनस पाँच हो गया। माइनस पाँच होने के बाद आप क्या कर सकते हैं, माइनस माइनस कैंसिल कर सकते हैं, तो आपको जो बचेगा वही आपका क्या हो जाएगा, y का वैल्यू हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, तो y बराबर हम लिख सकते हैं कितना, पाँच, y बराबर पाँच लिख सकते हैं, ठीक। तो आपको x का मान भी मिल गया, y का मान भी मिल गया। तो अब x और y के मान के हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, भिन्न निकाल सकते हैं। आपको x y का मान ही केवल नहीं निकालना था, आपको भिन्न निकाल करके दिखाना था कि इसका भिन्न कितना होगा। तो लिखेंगे इसीलिए भिन्न बराबर, क्या लिखेंगे इसीलिए भिन्न बराबर। भिन्न क्या माने थे हम लोग, x बट्टा y माने थे, भिन्न x बट्टा y माने थे। तो x का वैल्यू यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तीन मिला है, तो x ऊपर हम तीन रख देंगे और नीचे y का वैल्यू जो कि पाँच है तो यहाँ पर पाँच रख देंगे। तीन बट्टा पाँच आपके फाइनल क्या हो जाएंगे, आंसर हो जाएंगे। इस तरीका से आप क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं बिल्कुल सिंपल वे में इस टाइप के क्वेश्चन को, ठीक। तो दो का पहला हम लोगों ने देख लिया। चलिए दो का दूसरा नंबर क्वेश्चन पर दिमाग लगाते हैं जो कि आपके सामने आ चुका है। यहाँ पर बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, अगर ध्यान से समझा जाए तो, बाकी तो अगर नहीं, अगर आप ध्यान से देखेंगे तब तो कुछ भी कहा नहीं जा सकता है। क्वेश्चन पढ़िए एक मिनट आप लोग, ठीक।
चलिए देखते हैं क्या है नहीं है। क्वेश्चन है कि पाँच वर्ष पूर्व, पूर्व मतलब पहले, पाँच वर्ष पूर्व मतलब पहले याद रखिएगा, पाँच वर्ष पहले नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी थी, ये पहला स्टेटमेंट हो गया। दूसरा स्टेटमेंट है कि दस वर्ष पश्चात, दस वर्ष पश्चात, पश्चात मतलब बाद, आज के दस वर्ष बाद नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी हो जाएगी, ये दूसरा स्टेटमेंट हो गया। तो आपको नूरी और सोनू की आयु कितनी है ये आपको बताना है, यानी कि नूरी और सोनू की वर्तमान आयु निकालना है। तो जो निकालने के लिए बोलेगा वही क्या करेंगे हम लोग, मानेंगे। तो चलिए डायरेक्ट हम लोग चलते हैं और लिखते हैं। नूरी और सोनू की आयु बताना है तो लिखेंगे माना कि, सबसे पहले नूरी है तो हम नूरी के बारे में ही लिखेंगे। माना कि नूरी की, माना कि नूरी, हाँ नूरी की, नूरी की आयु, नूरी की वर्तमान आयु लिख देते हैं। वर्तमान न लिखे तो भी चलेगा क्योंकि क्वेश्चन के अंदर वर्तमान शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। तो सीधा लिखते हैं कि माना कि नूरू, नूरी की आयु बराबर एक्स वर्ष, एक्स वर्ष हमने मान लिया कि नूरी का क्या है, आयु है। तथा, तथा हम इसी तरीका से क्या करेंगे, सोनू के बारे में भी सोचेंगे। तो लिखेंगे तथा सोनू, सोनू की आयु, सोनू की आयु, सोनू की आयु जो है वो मान लेते हैं हम वाई वर्ष, कितना मान लेते हैं, वाई वर्ष मान लेते हैं। अब लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से, प्रश्न से क्या है, पहला बात आप यहाँ पर ध्यान से देखने की जो है कोशिश कीजिएगा। देखिए पाँच वर्ष पूर्व यानी कि आज से पाँच वर्ष पहले, अब आप ही बताइए कि अभी जो है नूरी का आयु है एक्स वर्ष, ये एक्स जो है वर्तमान उम्र मानिएगा, क्या मानिएगा, वर्तमान उम्र। तो मान लीजिए कि नूरी का जो अभी उम्र है वो एक्स है, नूरी का अभी उम्र यानी कि वर्तमान में उम्र कितना है, एक्स है।
तो पाँच वर्ष पहले कितना रहा होगा? तो सर पाँच वर्ष पीछे जाने के लिए इसमें से पाँच घटाना होगा। जैसे अगर अभी आपका मान लीजिए उम्र है पंद्रह बरस या फिर मान लीजिए सोलह बरस, आपका उम्र अभी क्या है, सोलह बरस है, तो आपसे कोई पूछेगा कि बताओ कि पाँच वर्ष पूर्व यानी कि पाँच वर्ष पहले आपका उम्र कितना था, तो पाँच वर्ष पहले आप बोलेंगे कि मेरा उम्र ग्यारह था, क्योंकि इसमें से पाँच घटाएंगे, पीछे जाने के लिए पाँच क्या करते हैं, घटाते हैं, पीछे जाने के लिए घटाते हैं और आगे जाने के लिए जोड़ते हैं। तो यही यहाँ पर बोला जाए कि पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु, पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु, तो अभी जो नूरी का आयु है वो x है, तो पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु हो जाएगी x माइनस पाँच, क्या हो जाएगी, x माइनस पाँच हो जाएगी। और सोनू की आयु की तीन गुनी थी, पाँच वर्ष पहले वाला जो नूरी का जो आयु है ना वो सोनू की आयु का तीन गुना है। अब बताइए पाँच वर्ष पहले नूरी की आयु हो गया x माइनस पाँच, तो सोनू का कितना होगा? तो सोनू का होगा सर यहाँ पर हम बोलेंगे y माइनस पाँच, y माइनस क्या होगा, पाँच होगा। अब आप बताइए कि ये दोनों कभी भी बराबर हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है, क्योंकि क्वेश्चन में बोला गया है कि ये जो नूरी की आयु है वो सोनू की आयु का कितना है, तीन गुना ज़्यादा है। तीन गुना क्या है, ज़्यादा है, यानी कि ये जो उम्र है वो तीन गुना ज़्यादा है और ये वाला तीन गुना कम है, तो हम इसे बराबर करना चाहते हैं तो इसको भी तीन से गुना कर देंगे तो बराबर हो जाएगा। जैसे ये मान लीजिए कि था आपका पंद्रह बरस और ये था पाँच बरस, तो दोनों को बराबर तो नहीं कहेंगे, लेकिन अगर बराबर करना हो मुझे तो हम इसमें भी क्या कर देंगे, तीन से गुना कर देंगे, तब तो पंद्रह इधर और पंद्रह इधर भी, तो इसी की लॉजिक से आप उधर भी क्या करेंगे, गुना करेंगे तो आपका जो वैल्यू है वो पूरा क्या हो जाएगा, एक जैसा जो है मिल जाएगा। ठीक, तो चलिए देखते हैं कि किस तरीका से अब आप कर पाएंगे। यहाँ पर सिंपल क्या है, x माइनस पाँच जो है वो नूरी का आयु है और ये y माइनस पाँच आपका किसका आयु है, तो आप देख सकते हैं कि सोनू का आयु है। तो इसमें आप तीन से गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा, दोनों बराबर हो जाएगा। इसको गुना कर लेंगे तो आपको एक समीकरण मिल जाएगा। तो चलिए गुना करते हैं, ये आप x माइनस पाँच सेम टू सेम क्या कर लेंगे, लिख लेंगे, और फिर क्या करेंगे, तीन से y को गुना करेंगे तो ये तीन वाई होगा, और तीन को पाँच से गुना करेंगे तो तीन पंजे हो जाएगा पंद्रह, तीन पंजे कितना होगा, पंद्रह होगा। अब आप क्या करेंगे सो देखिए, अब सिंपल सा बात है, ये x जो दिख रहा है वो x लीजिए, तीन वाई को बाएं लाएंगे तो माइनस तीन वाई हो जाएगा, दाहिने में माइनस पंद्रह पहले से बैठा हुआ है, ये पाँच दाहिने जाएगा तो प्लस पाँच हो जाएगा, पाँच दाहिने जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस पाँच हो जाएगा। और फिर क्या करेंगे, x माइनस तीन वाई, x माइनस तीन वाई होगा और दाहिने में ये क्या हो जाएगा, माइनस दस हो जाएगा, क्योंकि माइनस पंद्रह प्लस पाँच कितना हो जाएगा, माइनस दस। इसका नाम आप दे दीजिए समीकरण एक, इसका नाम क्या करेंगे आप, समीकरण एक देंगे। ये समीकरण आप, हम आशा करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। पुनः क्या करेंगे वो देखिए, लिखेंगे पुनः। पुनः देख लीजिए क्वेश्चन के अंदर क्या दिया गया है। तो पुनः दिया गया कि 10 वर्ष पश्चात, यानी कि आज से 10 वर्ष बाद, आज से 10 वर्ष बाद नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? दो गुनी हो जाएगी। तो सबसे पहले तो 10 वर्ष पश्चात वाला उम्र निकाल लेते हैं। अब बताइए, अभी अगर नूरी की आयु x है तो 10 वर्ष के बाद कितना हो जाएगा ये? तो सर इसमें 10 जुट जाएगा। क्या हो जाएगा? 10 जो है जुट जाएगा। गेट हटा दीजिए। तो सिंपल सा बात है कि अगर वर्तमान में किसी का उम्र x है तो 10 वर्ष के बाद वो 10x हो जाएगा। और फिर अगर सोनू की आयु निकालने की अगर हम कोशिश करें तो सोनू का आयु अगर अभी आप देख पा रहे हैं y है तो 10 वर्ष के बाद इसमें 10 वर्ष और जुट जाएगा। जैसे कि अगर अभी आप 16 वर्ष के हैं तो 10 वर्ष के बाद आपका उम्र जो है हो जाएगा 26 वर्ष, क्योंकि 10 वर्ष के बाद आपके उम्र में 10 जुट जाएगा। तो यही लॉजिक आपको यहाँ पर भी लगाना है। अब देखिएगा कि क्या आगे इसी तरीका से हो पाएगा। तो सिंपल सी बातें हैं। ये है आपका नूरी की आयु और ये सोनू की आयु है। क्वेश्चन में बोला गया है कि जो नूरी का आयु है ना वो दो गुनी है, यानी कि दो गुना ज़्यादा है सोनू की आयु के। तो हम इसको भी अगर दो से गुना कर देंगे तब तो दोनों क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। और अब आप इसे सॉल्व कर लीजिए। तो इधर है x plus दस, दाहिने में क्या होगा, दो से y को गुना करेंगे तो ये दो वाई होगा और प्लस में क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर आप क्लियरली देख पाएंगे कि दो से दस को गुना करेंगे तो ये हो जाएगा बीस हो गया। अब आप कर लीजिए ये काम, x है, दो वाई को बाएं लाएंगे तो ये माइनस दो वाई हो जाएगा, दाहिने में ऑलरेडी बीस बैठा हुआ है और ये दस जाएगा तो माइनस दस होगा। इसको अब आप घटाने की कोशिश करेंगे तो आपको मिलेगा x माइनस दो वाई, एक्स माइनस दो वाई और बराबर में क्या मिलेगा, तो बीस में से दस घटाएंगे तो आपको मिलेगा प्लस दस। क्या मिलेगा, प्लस दस। इसका नाम आप दे दीजिए समीकरण दो। इसका नाम क्या दे देंगे, समीकरण दो दे देंगे। तो क्या समझा आप लोगों ने, पहला समीकरण मिला x माइनस तीन वाई बराबर माइनस दस और दूसरा समीकरण मिला x माइनस तीन वाई बराबर प्लस दस। अब आप इसी को क्या करेंगे, तो इसी को आप हल करेंगे किस विधि से, तो विलोपन विधि से। तो चलिए अब इस सब तामझाम को हटा देते हैं। अब तो आपको ये सब चीज़ें समझ में आ ही गया होगा, हटा देते हैं ताकि क्वेश्चन फ्रेश दिखे आप लोगों को। चलो भाई, तो अब आप शुरू करते हैं। इसमें अगर हम विलोपन विधि से अगर इसको हल करने के लिए जाएंगे तो कुछ नहीं है, आप समीकरण दो में से समीकरण एक को घटा दीजिए। समीकरण दो में से समीकरण एक को क्या कर दीजिए, घटा दीजिए, काम बन जाएगा। तो हम यहाँ भी लिख सकते थे लेकिन यहाँ जगह नहीं है तो हम दाहिने साइड लिखते हैं। लिखेंगे समीकरण दो माइनस समीकरण एक करने पर। ऐसा क्यों करेंगे सो दिखाते हैं हम आपको अभी। लिखेंगे समीकरण दो माइनस एक, समीकरण दो माइनस एक करने पर, करने पर यानी कि दो में से एक को घटाने पर। क्यों घटा रहे हैं दो में से एक को? हम चाहते हैं कि ये x वाला पद इस बार गायब हो जाए, और x को गायब करना आसान भी है क्योंकि दोनों समीकरण में x सेम है, तो हमें गुना नहीं करना पड़ेगा बराबर करने के लिए, तो आराम से बन जाएगा। तो समीकरण दो में से एक को घटाएंगे तो चलिए समीकरण दो है x माइनस दो वाई बराबर दस, x माइनस दो वाई, x माइनस दो वाई और बराबर दस है, जिसमें से घटाना होता उसको ऊपर लिखते हैं, जिसको घटाना होता उसको नीचे लिखते हैं। तो समीकरण जो आपका एक है वो है x माइनस तीन वाई बराबर माइनस दस, x माइनस तीन वाई और बराबर माइनस दस है। एक बार, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, ऊपर में जीरो नहीं होगा, दस होगा और नीचे में माइनस दस होगा। अब घटाने जा रहे हैं चूंकि, तो आपको पता होना चाहिए कि नीचे वाला चिन्ह क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। जो प्लस एक्स है ये माइनस एक्स होगा, माइनस जो है ये प्लस हो जाएगा और ये भी माइनस क्या होगा, प्लस हो जाएगा। काटिए, ये माइनस एक्स और प्लस एक्स इस बार क्या होगा, कैंसिल हो गया। ये कैंसिल होने के बाद अब आप देखेंगे कि क्या हो रहा है, प्लस तीन वाई आ माइनस दो वाई, नीचे में है प्लस तीन वाई, ऊपर में है माइनस दो वाई, तो तीन वाई में से दो वाई घटाएंगे तो मिलेगा आपको एक वाई, और दाहिने में क्या होगा तो दस और दस हो जाएगा आपका बीस, कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या मिला, y का मान मिल गया। अब y का मान समीकरण एक या समीकरण दो में डाल दीजिए, तो समीकरण दो में ही डाल देते हैं। लिखेंगे समीकरण दो में, क्या लिखेंगे, समीकरण दो में, समीकरण दो में y बराबर बीस रखने पर, y बराबर बीस रखने पर, y बराबर बीस रखने पर, तो रखो भाई समीकरण दो हमने चूंकि लिख दिया है तो चलो दो में ही रखेंगे, कोई दिक्कत वाली बात है तो यहाँ पर है नहीं। समीकरण दो में ही हम क्या करेंगे, y का मान बीस रख देंगे। समीकरण दो क्या था देख लीजिए, x माइनस दो वाई बराबर दस था, x माइनस दो वाई बराबर जो दस है इसमें हमें y के जगह पर बीस रखना है, तो रखिए y की जगह पर बीस, ये x माइनस दो आगुने y, y का मान है आपका बीस तो बीस रख देंगे, और फिर दाहिने में है आपका दस तो दस रन देंगे। अब फिर क्या होगा, तो ये x माइनस चालीस हो जाएगा, x माइनस कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है। हम्म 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 x बीस दूना चालीस बिल्कुल वो तो ठीक ही है। दाहिने में है आपका दस, दाहिने में दस है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर दस को लिखेंगे, वो तो ठीक है, चलो ठीक है दस यहाँ पर लिख लेंगे। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, सॉल्व करेंगे तो x बाएं रहेगा, दाहिने में दस है, ये माइनस जो आपके चालीस हैं दाहिने जाएंगे तो प्लस चालीस हो जाएंगे। तो इसके अकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा कुछ वैल्यू। क्या वैल्यू मिलेगा, यहाँ पर देखेंगे कि x बराबर आपको मिल गया पचास, चालीस दस कितना पचास, तो लिखेंगे अतः यहाँ आपको मिल गया x बराबर पचास, ठीक है। आ y बराबर आपको मिला हुआ है बीस, y बराबर कितना मिला हुआ है बीस। ये ही आपका फाइनल क्या हो जाएगा आंसर। X मतलब, x मतलब नूरी का आयु और y मतलब सोनू का आयु, तो नूरी बड़ी और सोनू छोटू छोटे हो गए। तो देख सकते हैं आप लोग कि यहाँ पर क्या जो है आपको आंसर मिल सकता है। इस तरीका से अगर आप सॉल्व करेंगे तो इस तरह से आप आराम से बना सकते हैं। चलिए आगे और तीन नंबर क्वेश्चन को देखेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा वाला क्वेश्चन है, लॉजिकल क्वेश्चन है, लॉजिक लगाने वाला क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि दो अंकों की संख्या के अंकों का योग नौ है, इस संख्या का नौ गुना, जो मेन संख्या है उसका नौ गुना संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का दो गुना है, तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। सबसे पहले तो आपको दो अंकों की संख्या पता होना चाहिए कि क्या होता है, तो जिसमें दो अंक हो, जैसे कि 10 से लेकर के निन्यानवे तक, ये सभी की सभी संख्या दो अंकों वाली होती है। लेकिन ऐसा संख्या निकालना है जिसके अंकों का योग नौ है, तो जैसे मान लीजिए इक्यासी, इक्यासी दो अंकों की संख्या है और इसके अंकों का योग वही आठ प्लस एक करेंगे तो नौ मिलेगा ना, तो ये दो अंकों की संख्या तो है, लेकिन ऐसी दो अंकों की संख्या है जिसके अंकों का योग कितना है, नौ है। अब वो ऐसा दो अंकों का संख्या जिसके अंकों का योग नौ हो वो बहुत सारा हो सकता है, इक्यासी हो गया, अठारह भी हो सकता है, चौवन भी हो सकता है, अगर बोले तो पैंतालीस भी हो सकता है, ये सारे के सारे संख्याएं जो है हो सकते हैं। बोले तो आप बहत्तर भी हो सकता है, सात दूना सत्ताईस भी हो सकता है, सात दूना, मतलब ये सारे के सारे ऐसे संख्याएं हैं जिसके अंकों का जो योग है वो कितना हो सकता है, नौ हो सकता है। ठीक, अब जहां तक बात है इकाई दहाई का, इकाई दहाई का अगर मान लीजिए ये कोई जो है दो अंकों की संख्या है तो ये कहलाता है इकाई, ये क्या कहलाता है, इकाई का अंक कहलाता है, और ये कहलाता है दहाई का अंक। क्या कहलाता है ये, ये दहाई का अंक कहलाता है और ये इकाई का अंक कहलाता है। तो वैसे तो आप लोग इकाई दहाई पहले से जानते होंगे, ये होगा इकाई और ये होगा दहाई। याद रखिएगा किसी भी दो अंक वाले संख्या को, किसी भी, जैसे मान लीजिए कि ये बहत्तर है, तो किसी भी दो अंक वाले संख्या को आप जो है दस गुने दहाई प्लस इकाई के रूप में लिख सकते हैं। दस गुने दहाई प्लस इकाई के रूप में लिख सकते हैं। जैसे कि दस गुने दहाई, दहाई कितना है? सात, और प्लस इकाई, तो इकाई कितना है? दो। ऐसे आप लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए दस सत्ते सत्तर और प्लस दो, तो फिर से तो बहत्तर हो ही जाएगा। तो आपने देखा कि किसी भी दो अंकों की संख्या को दस गुने दहाई आप प्लस इकाई के रूप में क्या किया जा सकता है, लिखा जा सकता है। तो आपको क्या करना है, वह संख्या ज्ञात करना है। संख्या में हमें पता होना चाहिए कि इकाई के अंक पर कौन है और दहाई के अंक पर कौन है। तो आइए हल करने के लिए चलते हैं, शुरू करते हैं। देखिएगा कि क्या-क्या इसमें हम करेंगे। सबसे पहले आप इकाई का अंक क्या है और दहाई का अंक क्या है वो मान लीजिए। लिखेंगे माना कि, माना कि इकाई का जो अंक है वो x है। हमने क्या मान लिया कि इकाई का अंक बराबर x। माना कि इकाई का अंक, माना कि इकाई का अंक बराबर x, ठीक। तथा दहाई के बारे में सोचते हैं, तथा दहाई का अंक, तथा दहाई का अंक बराबर y मान लेते हैं। तथा दहाई का अंक बराबर क्या मान लेते हैं, y। अब अगर इकाई का अंक x है, दहाई का अंक y है, तो आप दो अंकों वाली संख्या आराम से निकाल सकते हैं। तो लिखेंगे इसीलिए संख्या बराबर, इसीलिए संख्या बराबर, संख्या बराबर वह संख्या जिसका इकाई का अंक x और दहाई का अंक y होगा, वो संख्या क्या होगा। तो हमने आपको बोला था कि दो अंकों की जो संख्या होती है वो किसके रूप में होती है, तो दस गुने दहाई का अंक आप प्लस इकाई का अंक होता है। तो दस गुने दहाई का अंक, दहाई कौन है भाई साहब, y है। तो दो अंकों वाली संख्या दस वाई और प्लस एक्स के रूप में होगा। दस वाई प्लस किसके रूप में होगा, एक्स के रूप में होगा। तो अगर आप इकाई का अंक x मानते हैं और दहाई का अंक y मानते हैं तो वो दो अंकों की संख्या क्या होगी, दस वाई प्लस एक्स होगी। ये तो हो गया मुख्य संख्या, लेकिन आगे बोला गया कि संख्या के अंकों को पलटने से जो संख्या बनेगी उसके बारे में भी बात करना है। तो लिखेंगे अंकों को पलटने पर बनी संख्या। क्या लिखेंगे, अंकों को, अंकों को पलटने से, अंकों को पलटने से बनी संख्या, से बनी संख्या।
अंकों को पलटने से बनी संख्या का क्या मतलब है? इसका मतलब है कि इकाई के अंक को दहाई के जगह पर डाल देंगे और दहाई के अंक को इकाई के जगह पर डाल देंगे। जैसे लिखा हुआ है पचहत्तर, अब इसमें अंकों को पलट देंगे तो ये बन जाएगा संतावन। इसमें क्या किया, इकाई के अंक को दहाई के जगह पर और दहाई के अंक को इकाई की जगह पर हमने क्या कर दिया, डाल दिया। तो यही है अंकों को पलटने का सिस्टम। तो जब आप अंकों को पलटेंगे तो इस तरह का कुछ मिलेगा। इसमें क्या बोला गया, अंकों को पलटने से बनी संख्या। जब अंक को पलटेंगे तो y जाएगा x के जगह पर और x जाएगा y के जगह पर, यानी कि 10x प्लस वाई हो जाएगा। अंकों को पलटने से बनी संख्या जो है 10x प्लस वाई मिल गया। अब लिखेंगे प्रश्न से, क्या लिखेंगे, प्रश्न से। अब लिखेंगे प्रश्न से। ये जो प्रश्न के अंदर अब जो चीजें दी गई है उसके बारे में देखेंगे। ये बोला कि दो अंकों की संख्या के अंकों का योग नौ है। अंकों का योग क्या है, नौ है। तो एक अंक है x और एक अंक है y। तो अगर अंकों का योग नौ है तो इसका मतलब है कि x प्लस वाई बराबर नौ है, x प्लस वाई बराबर नौ है, क्योंकि अंकों का योग तो यही होगा, एक अंक x है और एक अंक y है। तो x प्लस वाई बराबर नौ कहाँ से मिला, क्योंकि क्वेश्चन में बोला है कि अंकों का योग नौ है, तो अंकों का योग नौ है यानी कि x प्लस वाई बराबर नौ है। इसका मा, नाम दे दीजिए समीकरण एक और लिखिए पुनः। पुनः क्वेश्चन में कुछ और बोल रहा है, क्या बोल रहा है कि इस संख्या का नौ गुना, किस संख्या का नौ गुना, तो जो मेन संख्या था दस वाई प्लस एक्स का नौ गुना, दस वाई प्लस एक्स का कितना गुना, तो नौ गुना, दस वाई प्लस एक्स का कितना गुना, नौ गुना जो है वो बराबर है किसके, नौ गुना संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का, संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का दो गुना है। कितना गुना है, दो गुना है। तो संख्या के अंकों को जब आपने पलटा था तो संख्या जो मिला था वो क्या मिला था, वो मिला था दस एक्स प्लस वाई। ये अंकों के पलटने से बनी संख्या का दो गुना है, यानी कि मेन संख्या को नौ से गुना करेंगे और अंकों को पलटने से जो बनी संख्या है उसको दो से गुना करेंगे तो दोनों क्या है, बराबर हो जाएगी। दोनों क्या हो जाएगी, बराबर हो जाएगी। ऐसा ही क्वेश्चन में बोला गया है। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको आराम से एक बहुत ही अच्छा वाला समीकरण क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। और तब हम लोग दोनों समीकरण को अच्छा से क्या कर लेंगे, सॉल्व कर लेंगे। तो आइए सॉल्व करते हैं।
इसको जब हम सॉल्व करने के लिए जाएंगे तो नौ से सब चीज़ों को गुना करना होगा। तो दस वाई को नौ से गुना करेंगे तो नब्बे वाई हो जाएगा, नब्बे वाई होगा। एक्स को नौ से गुना करेंगे तो ये नौ एक्स हो जाएगा। दाहिने क्या है, दस एक्स को दो से गुना करेंगे तो दस दूना बीस एक्स हो जाएगा। हाँ, दो को वाई से गुना करेंगे तो ये दो वाई हो जाएगा। यहाँ आ जाते हैं और फिर इसको और अच्छा तरीका से लिखते हैं। ये बताइए नौ एक्स पहले से बाएं में है या फिर जो भी है सबको रहने देते हैं, ठीक है। एक मिनट, हाँ बिल्कुल ठीक ही है, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। तो देखिए क्या होगा, बाएं में पहले से ही आप देखेंगे तो आपको एक मिनट एक मिनट एक मिनट, बिल्कुल ठीक है। बाएं में आप यहाँ पर क्लियरली देख पा रहे होंगे बीस और नौ, नौ एक्स, वो भी ठीक है। एक मिनट रुक जाइएगा, एक मिनट रुक जाइएगा, कुछ कन्फ्यूजन चल रहा है तो उसको दूर कर लिया जाए। नौ वाई और दो वाई, बिल्कुल ठीक है। सबको बाएं ले आइए। बाएं में आप पहले से ही देख पा रहे हैं कि क्या है, नब्बे वाई है, ठीक, नब्बे वाई और फिर हम्म बिल्कुल ठीक है, नब्बे वाई और प्लस नौ नौ एक्स है, प्लस में कितना है तो नौ एक्स है। दाहिने से बीस एक्स को लाएंगे तो माइनस बीस एक्स हो जाएगा, माइनस बीस एक्स हो जाएगा और फिर प्लस दो वाई को माइनस, अरे भैया एक मिनट रुक जाओ, ये आठ नहीं है, ये वाई है, क्योंकि देखिए ये जो बीस एक्स है ना, बीस एक्स बाएं लाएंगे तो माइनस बीस एक्स हो जाएगा और फिर ये दो वाई को बाएं लाएंगे तो माइनस दो वाई हो जाएगा और दाहिने में बचेगा जीरो, क्योंकि दाहिने का सब कुछ हमने तो बाएं ले आया है। अब क्या होगा, नब्बे वाई और माइनस दो वाई, ये देख रहे हैं आप लोग, दो वाई, नब्बे वाई और माइनस दो वाई, नब्बे में से दो वाई घटाएंगे तो ये हो जाएगा अट्ठासी वाई, कितना हो जाएगा, अट्ठासी वाई होगा, और नौ एक्स और माइनस बीस एक्स ये कितना होगा, तो बीस एक्स कर्ज है नौ दे रहे हैं तो माइनस आपका हो जाएगा ग्यारह एक्स, माइनस ग्यारह एक्स होगा और दाहिने में जीरो होगा। आप यहाँ पर कॉमन ले लीजिए ग्यारह, कॉमन क्या ले सकते हैं, ग्यारह ले सकते हैं। ग्यारह कॉमन लेंगे, ग्यारह से अट्ठासी को भाग देंगे, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी हो जाएगा, माइनस है तो माइनस, ग्यारह से ग्यारह को भाग देंगे कैंसिल, तो बचेगा केवल एक्स और दाहिने में है जीरो। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, कैसे, तो आठ वाई, एक मिनट रुक जाओ, और पूरा क्लियर वे में लिखेंगे ताकि पूरा दिखे हमें लोगों को। यहाँ पर हम सिंपली क्या करने वाले हैं, ये आठ वाई दिख रहा है ना, इसको आठ वाई बराबर हम बराबर मत, बराबर नहीं, माइनस लिख लेते हैं बीच में, एक मिनट एक मिनट, आठ एक्स आप माइनस आठ वाई माइनस एक्स, आठ वाई माइनस क्या होगा एक्स, आ बराबर में क्या होगा, तो कुछ नहीं है तो जीरो होगा। आप बोलेंगे सर ये ग्यारह कहाँ गया, तो ये जो ग्यारह है ना, ये जो आपको ग्यारह दिखाई दे रहा है, एक मिनट वेट कीजिए प्यारे बच्चों, कुछ हम देखना चाहते हैं। हम्म ठीक है, देखिए अगर आप क्या करते हैं कि वाई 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 अठासी वाई और नौ नौ, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ आप कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं आप, इसका नाम समीकरण दो दे सकते हैं। समीकरण अगर हम इसका नाम दे देंगे दो, तो फिर हमें विलोपन विधि से काम करना होगा। एक काम कीजिए, यहाँ पर आप इसको आठ वाई आर बराबर एक्स लिख सकते हैं क्या, बोलेंगे यस सर, आराम से लिख सकते हैं। इसका नाम अब आप समीकरण दो दीजिए। इसका नाम समीकरण दो देने से क्या फ़ायदा है, ये फ़ायदा है कि ये समीकरण दो x का मान डायरेक्ट आपको दे रहा है, x का मान डायरेक्ट आपको क्या कर रहा है, दे रहा है। लेकिन सावधान सावधान, क्यों सावधान होना है, हमें विलोपन विधि से बनाना है, न कि प्रतिस्थापन विधि से। सो इसीलिए हम क्या करेंगे, हटा देंगे। इसी तरीका से आप लोग भी कई बार दिमाग लगाइए और इस तरीका से सोचेंगे तो आपका भी जो दिमाग है वो अलग अलग दिशा में क्या होगा, चलेगा। छोड़ो हटाओ, उसको हम नहीं कर सकते क्योंकि विलोपन विधि से हमें सॉल्व करना है। अब ऐसा समीकरण आपको मिल गया, अब आप विलोपन विधि से इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर देख लीजिए x प्लस वाई बराबर नौ है और दूसरा समीकरण आपको मिला है आठ वाई और माइनस एक्स बराबर जीरो, आठ वाई माइनस एक्स बराबर आपको जीरो मिला है। आप इसको उल्टा भी कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर चीज़ आपको उल्टा मिल चुका है, आठ वाई माइनस एक्स बराबर जीरो मिला है ना। आप इसमें से माइनस कॉमन ले लीजिए, क्या कॉमन ले लीजिए, माइनस कॉमन। देखिए माइनस कॉमन लीजिएगा तो क्या होगा, माइनस कॉमन लीजिएगा तो क्या होगा, वहाँ यहाँ आपको ये भी समझना चाहिए। माइनस जब आप कॉमन लेते हैं तो क्या हो जाएगा, ये जो आपके आठ एक्स, ये जो माइनस एक्स है ये प्लस एक्स हो जाएगा और ये आठ वाई जो है ये माइनस आठ वाई हो जाएगा। माइनस क्या हो जाएगा, आठ वाई हो जाएगा, आठ दाहिने में हो जाएगा जीरो। तो सर ये तो आप सिंपल ऐसे इधर से उधर करती है, नहीं, माइनस हमने कॉमन लिया और उस माइनस को फिर हमने दाहिने भेज दिया, उस माइनस को कहाँ भेज दिया, दाहिने भेज दिया, तब जाकर के आपको ये दो समीकरण क्या हो पाया है, मिल पाया है। तो समीकरण एक में भी ये x है और यहाँ पर भी ये x है। हम क्या करेंगे, समीकरण एक में से समीकरण दो को घटा देंगे। तो चलिए लिखते हैं समीकरण एक माइनस दो करने पर, लिखेंगे समीकरण एक माइनस दो करने पर, समीकरण एक माइनस दो करने पर तो करो समीकरण एक माइनस दो। कहाँ है समीकरण एक? समीकरण एक है x प्लस वाई बराबर नौ, एक्स प्लस वाई बराबर नौ, एक्स प्लस वाई बराबर नौ है। इसमें से घटाना है हमें समीकरण दो को। समीकरण दो है एक्स माइनस आठ वाई बराबर जीरो, एक्स माइनस आठ वाई, एक्स माइनस आठ वाई बराबर जीरो है। घटाइए, घटाने के लिए जाते हैं तो आप सभी को पता है कि नीचे वाले का चिन्ह बदल जाता है, तो ये माइनस एक्स होगा, ये प्लस हो जाएगा और ये तो माइनस रहे या कुछ भी उसे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। तो देखिए क्या होगा, प्लस एक्स माइनस एक्स हो गया cancel, plus x minus x cancel होने के बाद देखिए आठ वाई और एक वाई, ये हो जाएगा नौ वाई। कितना हो जाएगा? ये नौ वाई हो जाएगा और नौ में से जीरो घटाइए या नहीं घटाइए, बात क्या होगा, बराबर ही होगा। तो यहाँ पर आपको ये एक, हाँ यहाँ पर तो कुछ समस्या आ रहा भाई, दस वाई वो भी बिल्कुल ठीक है। एक मिनट वेट कीजिए, एक मिनट, इस क्वेश्चन में हल्का जो है समस्या लग रहा है, बट कोई दिक्कत नहीं है, इसको हम सही कर लेंगे। दस एक्स अगर हम करते हैं, वाई लेके चले हैं वो भी बिल्कुल ठीक है, को पलटने से नौ गुना, इधर तो आपका नौ हो जाएगा। चलिए वो भी देख लेते हैं कि क्या आएगा नहीं आएगा। तो यहाँ पर आपको अगर सॉल्व करने के लिए बोला जाए तो देखिए नौ से नौ को भाग दीजिए कितना होगा, एक मिलेगा, यानी कि आपको y का वैल्यू मिल गया। Y का वैल्यू कितना मिला, एक, y का वैल्यू मिला एक। और फिर अब हम क्या करेंगे, x का वैल्यू निकालने की कोशिश करेंगे। तो चलिए हम y का मान समीकरण किसी में भी रख देंगे, समीकरण एक या समीकरण दो में। तो लिखेंगे समीकरण एक में, समीकरण एक में y बराबर एक रखने पर, y बराबर एक रखने पर, रखने पर तो रखिए समीकरण एक में y के जगह पर क्या रख देना है, एक रख देना है। समीकरण एक में y के जगह पर एक रखना है तो समीकरण एक कौन है देख लीजिए। समीकरण एक है x प्लस वाई बराबर नौ, x प्लस वाई बराबर नौ, x प्लस वाई बराबर अगर नौ है तो क्या हो जाएगा इसमें, ये x, y का मान आपने रखा एक, दाहिने में नौ है तो फिर क्या हो जाएगा, x बराबर नौ और प्लस वन दाहिने जाएगा तो माइनस वन, तो यहाँ पर आपको x का वैल्यू मिल गया, x बराबर आपको मिल गया नौ माइनस एक यानी कि आठ। तो आपको y का वैल्यू वन और x का वैल्यू आठ मिला, लिखेंगे इसीलिए संख्या बराबर क्या निकालना था हमें, संख्या निकालना था। तो चलो संख्या निकालते हैं।
लिखेंगे इसीलिए संख्या बराबर, संख्या बराबर। संख्या आप गौर से देखेंगे तो क्या था, संख्या था दस वाई प्लस एक्स, क्या था, दस वाई और प्लस एक्स था। तो चलिए दस वाई प्लस एक्स करते हैं, दस वाई और प्लस एक्स करेंगे तो देखो क्या मिलता है। दस तो आपका दस है, y का वैल्यू यहाँ पर आपके पास एक है तो यहाँ पर एक लिखेंगे, आप प्लस में x है, तो यहाँ पर ये गुना के रूप में एक होगा, वो भी आपको ध्यान रखना है। और फिर क्या है, x का वैल्यू आपके पास है आठ, तो यहाँ पर हम लिखेंगे आठ। अब क्या होगा देखिएगा, होगा यूँ कि दस को एक से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा दस, और इसमें आठ जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। तो आपको बोला भी गया था कि दो अंक का ऐसा संख्या निकालिए, दो अंक का ऐसा संख्या निकालिए जिसके अंकों का योग नौ हो। तो देखिए एक और प्लस आठ, नौ पूरे का कि नहीं पूरे का, तो ये आपके अठारह फाइनल क्या हो जाएंगे, आंसर हो जाएंगे हल्का। इसमें इस क्वेश्चन को आप एक बार फिर से देख लीजिएगा, मतलब इसमें हल्का कुछ समझ सकते हैं ना कि कॉम्प्लिकेटेड हो, हो चुका है, तो आप लोग इस क्वेश्चन को बैक करके फिर से शुरू से अंत तक एक बार देख लीजिएगा, तो पूरा आपका कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएगा। बाकी है कंटिन्यू सब कुछ सेम, बहुत ही अच्छा तरीका से आगे बढ़ाए। चलिए अब बढ़ते हैं आगे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं जो कि चार नंबर क्वेश्चन है। क्या है, मीना नाम की कोई लड़की है, ये जाती है बैंक। कहाँ जाती है, बैंक। बैंक जाती है दो हज़ार रुपया निकालने के लिए। मीना दो हज़ार निकालने के लिए एक बैंक गई। उसने खजांची से, खजांची कहते हैं, खजांची को इंग्लिश में कैशियर कहते हैं, जो कैश लेन देन का काम करता है, या फिर सीधा समझ लो आप, आप कई लोग तो बैंक मैनेजर बोल देते हैं। याद रखिएगा कि खजांची अलग पद है और बैंक मैनेजर अलग पद है। बैंक मैनेजर पूरे बैंक को मैनेज करता है और खजांची का काम है पैसा लेना ग्राहक से और ग्राहक को पैसा देना। तो खजांची से मीना जो है, हाँ, उसने खजांची से कहा, मीना ने खजांची से कहा कि मुझे जो है पचास रुपया तथा एक सौ के नोट देने आ, के लिए कहा। मीना ने कहा खजांची को कि आप हमें दो हज़ार वाला या फिर एक हज़ार वाला या फिर पाँच सौ वाला नोट नहीं दीजिएगा, हमें या तो पचास रुपया वाला नोट दीजिएगा या फिर एक सौ वाला नोट दीजिएगा। मीना ने कुल पच्चीस नोट प्राप्त किए। अब खजांची ने उसका बात मान लिया और मीना को कुल नोट कितना दिया, नोटों की संख्या मीना को मिला पच्चीस। ठीक है, तो आपको ज्ञात करना है कि उसने पचास रुपये और एक सौ के कितने कितने नोट प्राप्त किए। यानी कि मीना को पचास रुपया वाला कै गो नोट मिला और एक सौ वाला कै गो नोट मिला, ये आपको क्या करना है, बताना है। तो चलिए हम हल करते हैं, सीखने समझने की कोशिश करते हैं, देखिएगा आप लोग भी ध्यान से।
यहाँ पर जो निकालने के लिए बोलेगा उसी को हम क्या करेंगे, मानेंगे। आपको निकालना है पचास रुपया वाले नोटों की संख्या और एक सौ वाले नोटों की संख्या। तो चलिए हम उसी चीज़ों को यहाँ पर क्या करेंगे, मानेंगे। लिखेंगे माना कि, माना कि, माना कि जो मीरा है ना उसको जो है पचास रुपये के नोटों की संख्या मिली एक्स। माना कि पचास रुपये की, पचास रुपया के नोटों की संख्या, पचास रुपया के नोटों की संख्या, नोटों की संख्या, नोटों की संख्या बराबर एक्स, नोटों की संख्या बराबर एक्स। मान लीजिए कि पचास रुपया वाला एक्स को नोट मिला, अब पच्चीस को मिला कि तीस को मिला कि पंद्रह को मिला वो तो मुझे अभी पता नहीं, हमने मान लिया है एक्स को मिला, उसे कितना मिला, हमने मान लिया कि एक्स नोट उसको पचास रुपया वाला जो है मिला। तथा तथा हम क्या करेंगे, एक सौ रुपया वाला नोट के बारे में भी बात करेंगे। तथा एक सौ रुपया के नोटों की संख्या, के नोटों की संख्या, नोटों की संख्या कितनी है इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो मान लेते हैं कि एक सौ रुपये के नोटों की संख्या y है, एक सौ रुपया वाला कितना नोट मिला उसको, y नोट मिला। अब लिखेंगे प्रश्न से, अब क्या लिखेंगे प्रश्न से, तो लिखिएगा आप लोग भी इसी तरह से प्रश्न से। प्रश्न से में आ, प्रश्न में आप देख सकते हैं कि मीना ने कुल 25 नोट प्राप्त किए, यानी कि पचास रुपया वाला नोट और एक सौ वाला नोट मिला करके 25 नोट उसको मिला, यानी कि सीधा हम बोल सकते हैं कि x प्लस वाई बराबर पच्चीस, x प्लस वाई बराबर पच्चीस, यानी कि x पचास रुपया वाला नोट और एक सौ रुपये वाला नोट दोनों को मिला करके कितना नोट मिला मीरा को, वो दोनों मिला करके मीरा को मिला पच्चीस नोट। तो x प्लस वाई बराबर पच्चीस कैसे हो गया वो समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। इसका नाम दे देंगे समीकरण एक और लिखेंगे पुनः। पुनः देखिए क्वेश्चन में क्या बोला गया है, तो आप देखेंगे तो पता चलेगा इसने आ, बिल्कुल ठीक है। देखिए उसको टोटल रुपया कितना लेना था, दो हज़ार लेना था। अगर पचास रुपया वाला एक्स नोट मिला, एक सौ वाला वाई नोट मिला, तो हम दो हज़ार को इसके क्या कर सकते हैं, बराबर कर, कर सकते हैं। देखिए अगर उसको पचास रुपया वाला अगर एक्स नोट मिला तो पचास रुपया वाला कितना अमाउंट मिला, तो पचास रुपया वाला टोटल अमाउंट हो गया पचास वाई, सॉरी पचास एक्स। क्यों? क्योंकि देखिए क्योंकि यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि पचास रुपये वाला कितना नोट नहीं, कितना रुपया मिला, कितना रुपया मिला। अगर हम ये निकालना चाहेंगे तो पचास एक्स रुपया मिला होगा, पचास एक्स मिला होगा, क्योंकि पचास रुपया वाला एक्स गो नोट मिला तो पचास को एक्स से गुना कर देंगे तो उतना रुपया हो जाएगा। और प्लस एक सौ वाला अगर वाई नोट मिला तो एक सौ को वाई से गुना कर देंगे तो मुझे पता चल जाएगा कि एक सौ नोट जो है, एक सौ रुपया वाला नोट का जो है कितना रुपया मिला। तो एक सौ रुपया वाला नोट का उसको एक सौ वाई रुपया मिला। अब दोनों को मिला करके कितना उसको मिल रहा है, दोनों को मिला करके उसे मिल रहा है दो हज़ार। कितना मिल रहा है, दो हज़ार मिल रहा है। इसको अब आप हल्का और सॉल्व कर लीजिए, आपको एक सीधा साधारण सा क्या हो जाएगा, समीकरण मिल जाएगा। इसमें अगर हम देखें तो पचास कॉमन ले सकते हैं। कितना कॉमन ले सकते हैं, पचास। तो चलिए पचास कॉमन ले लेते हैं। अगर हम पचास कॉमन लेंगे, पचास कॉमन लेंगे तो यहाँ पर बचेगा x प्लस पचास से एक सौ को भाग देंगे तो ये हो जाएगा दो वाई, दो वाई हो गया। और फिर दाहिने में जो आपका दो हज़ार है ना, उसको सेम टू सेम दो हज़ार क्या कर लीजिए, लिख लीजिए। और एक अच्छी बात यह है कि पचास से दो हज़ार को भाग दीजिएगा तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, बचा दो सौ, दो सौ को पाँच से भाग दीजिएगा तो चालीस पंचे दो सौ, कितना पंचे दो सौ, चालीस पंचे दो सौ। सीधे आप बोल सकते हैं पाँच चौके बीस यानी कि चालीस, कितना मिल गया, चालीस मिल गया। तो हम यहाँ पर सीधी सीधी बात यह कह सकते हैं कि दूसरा समीकरण मुझे मिला x प्लस दो वाई, एक्स प्लस दो वाई बराबर चालीस, एक्स प्लस दो वाई बराबर क्या मिला, चालीस मिला। इसका नाम हम दे देंगे समीकरण दो, इसका नाम क्या देंगे, समीकरण दो दे देंगे। और अब क्या करना है, तो अब सिंपल सा काम हमें करना है, दोनों समीकरण को विलोपन विधि से हल कर देना है। तो चलिए लिखेंगे, हम दोनों समीकरण को हल करने के लिए जा रहे हैं तो हम y एक्स वाले को गायब करना चाहते हैं, क्योंकि समीकरण एक और समीकरण दो में x बराबर है। तो आप काम कीजिए, समीकरण दो में से समीकरण एक घटा दीजिए, तो लिखेंगे समीकरण दो माइनस एक करने पर, ठीक है, समीकरण दो माइनस एक करने पर, करने पर तो कीजिए। समीकरण दो कितना है, समीकरण दो आपको यहाँ पर दिख रहा है x प्लस दो वाई बराबर चालीस, ठीक। इसमें से घटाना है समीकरण एक को, तो समीकरण एक है x plus y, x plus y देख सकते हैं और बराबर पच्चीस है, तो x प्लस वाई बराबर पच्चीस है तो हम यहाँ पर पच्चीस लिख देंगे। और फिर क्या करेंगे, घटाने के लिए बोला गया है तो नीचे वाले चिन्ह को बदलेंगे, ये हो जाएगा माइनस, ये भी माइनस और ये भी माइनस। अब माइनस हो गया तो अब आपको क्या करना है वो बताइए। सिंपल सी बातें हैं, आप प्लस एक्स और माइनस एक्स ये क्या हो जाएगा, कट जाएगा, प्लस एक्स और ये वाला माइनस एक्स क्या हो जाएगा, कट जाएगा। कटने के बाद अब आप y का हिसाब कर लीजिए कि y कितना क्या बच रहा है।
तो दो वाई आ माइनस एक वाई, ये हो जाएगा सीधा वाई, ठीक। और चालीस में से पच्चीस घटाएंगे तो मिलेगा आपको पंद्रह, चालीस में से पच्चीस घटाएंगे कितना मिलेगा, पंद्रह मिलेगा। तो y का मान आपको मिल गया पंद्रह, इस y का मान आप समीकरण एक में रख दीजिए। तो लिखेंगे समीकरण एक में, समीकरण एक में, समीकरण एक में y बराबर पंद्रह रखने पर, y बराबर पंद्रह रखने पर, तो रखिए समीकरण एक है x प्लस वाई बराबर पच्चीस, x प्लस वाई बराबर पच्चीस है, इसमें हमें y के जगह पर पंद्रह रखना है, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि y का वैल्यू पंद्रह आया है। तो ये हो जाएगा x प्लस पंद्रह और बराबर पच्चीस, फिर क्या होगा, तो फिर सिंपल होगा x बराबर पच्चीस माइनस पंद्रह, तो क्या मिलेगा आपको x, तो x आपको मिल गया पच्चीस माइनस पंद्रह यानी कि दस, कितना मिला, दस मिला। तो यहाँ पर लिखिएगा अतः, अतः आपको x बराबर मिला दस और y बराबर मिल गया कितना, तो पंद्रह, y बराबर मिला पंद्रह, y बराबर आपको मिल गया पंद्रह, यानी कि, यानी कि पचास रुपया वाला दस गो नोट मिला होगा और एक सौ वाला पंद्रह गो नोट मिला होगा उसे, ठीक है। ये देख लिया आपने। अब चलिए आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, और ये लास्ट क्वेश्चन होगा आज का। आ, ये जो इस चैप्टर है इसका क्या है क्वेश्चन, लंबा चौड़ा दिख रहा है लेकिन है ये बहुत ही आसान क्वेश्चन। क्यों आसान है देखिए, एक मिनट आप लोग क्वेश्चन को पढ़िए, हल्का हम पानी ले लेते हैं। चलिए देखते हैं क्या है नहीं है, ठीक। किराए पर पुस्तक देने वाले किसी पुस्तकालय का प्रथम तीन दिनों का एक नियत किराया है तथा उसके बाद प्रत्येक अतिरिक्त दिन का अलग किराया है। आप सभी जानते हैं कि आ, सभी शहर में, बड़े बड़े शहरों में या फिर जनरली अब तो छोटे शहर में भी पुस्तकालय का सुविधा हो गया है। पुस्तकालय यानी कि लाइब्रेरी, लाइब्रेरी हुआ करता है वहाँ पर, और वहाँ पर पैसा ले करके किराया पर पुस्तक दिया जाता है, ठीक है।
उसमें सबका अपना अपना फिक्स होता है कि तीन दिन रखिएगा तो बीस रुपया देना होगा, और तीन दिन के बाद अगर चार दिन रखिएगा तो तीन दिन का बीस रुपया तो था ही था, और एक दिन के लिए आपको दो रुपया देना होगा, यानी कि बाईस रुपया। उस तरीका से इस यहाँ भी क्या है सिस्टम है। तो किराया पर पुस्तक देने वाले जो पुस्तकालय है उसके प्रथम तीन दिन का किराया एक नियत किराया है, यानी कि तीन दिन का किराया उसका फिक्स है कि अगर आप किताब लेते हैं और तीन दिन रखते हैं तो आपको कोई फिक्स अमाउंट बता दिया गया होगा, जैसे बीस रुपया या पंद्रह रुपया, इतना लगेगा ही लगेगा। तथा उसके बाद प्रत्येक अतिरिक्त दिन का अलग किराया है। जैसे कि मान लीजिए कि तीन दिन का किराया है कितना, तीन दिन का किराया है मान लीजिए दस रुपया है, ठीक, और उसके बाद जितना भी दिन रखिएगा उस प्रत्येक एक दिन के लिए आपको दो रुपया देना होगा। तो तीन दिन का किराया दस रुपया और एक दिन एक्स्ट्रा रखेंगे तो अलग से दो रुपया देना होगा। अब मान लीजिए कोई व्यक्ति क्या करा, पाँच दिन किताब रख लिया, पाँच डे किताब रख लिया, तो पाँच डे जो किताब रखा तो पाँच डे को आप तीन डे, आप प्लस दो डे बोल सकते हैं कि नहीं, तो तीन डे का जो किराया है वो दस रुपया है, तो दस रुपया तो इसे देना ही पड़ेगा, और प्लस में दो डे का किराया अलग से देना पड़ेगा, तो दो डे का किराया कितना होगा, एक डे का किराया है दो रुपया, तो दो डे का हो जाएगा चार रुपया, दो डे का कितना होगा चार रुपया, तो इस तरीका से चौदह रुपया देना पड़ेगा। तो कुछ इसी सिस्टम से किताब वो पुस्तकालय देने का काम करती है। अब एक व्यक्ति है सरिता, सरिता ने सात दिनों तक एक पुस्तक रखने के लिए सत्ताईस रुपया अदा किया। लो भाई, ये सात दिन तक कोई पुस्तक रखती है और सात दिन पुस्तक रखने के लिए इसको सत्ताईस रुपया देना पड़ता है। जबकि एक लड़की है सुशी, सुशी ने एक पुस्तक पाँच दिनों तक रखने के इक्कीस रुपया अदा किया। सुशी पाँच दिन पुस्तक रखती है तो पाँच दिन रखती है तो उसको इक्कीस रुपया देना पड़ता है। तो आपको क्या करना है, नियत किराया, नियत किराया कितने दिनों का है, तो तीन दिनों का नियत किराया है, तो आपको नियत किराया और दूसरा प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया ज्ञात करना है। पहला ज्ञात करना नियत किराया, दूसरा ज्ञात करना है प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया। तो हमने आपको बता रखा है पहले से ही, क्या बता रखा है, बता रखा है कि जो निकालने के लिए बोलेगा उसी को क्या करेंगे, मानेंगे। तो चलिए हल करते हैं, जो निकालने के लिए बोलेगा उसी को क्या करेंगे, हमें मानना है। तो लिखेंगे, लिखेंगे माना कि नियत किराया, माना कि, माना कि नियत किराया, नियत किराया नियत किराया बराबर हमने मान लिया एक्स रुपया। नियत किराया हमने कितना मान लिया? एक्स रुपया मान लिया। नियत किराया है कितने दिन का? तो यहाँ पर यह भी आपको याद रखना है कि नियत किराया तीन दिनों का है। तीन दिन के लिए आपको फिक्स अमाउंट क्या है, देना पड़ता है। तो नियत किराया हमने एक्स रुपया मान लिया, तथा प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया भी मानना होगा। लिखेंगे तथा प्रत्येक अतिरिक्त दिन, प्रत्येक अतिरिक्त दिन, अतिरिक्त, प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया, प्रत्येक अतिरिक्त दिन का हमें पता करना है किराया। तो प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया भी मान लेते हैं वाई रुपया, इसका मानते हैं कितना, वाई रुपया। प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया का मतलब समझ में आया क्या? एक दिन का किराया, ये कितने दिन का किराया? एक दिन का किराया, ठीक है। अब लिखेंगे प्रश्न से, अब लिखेंगे प्रश्न से। तो चलो भाई साहब, प्रश्न में दो लड़की का बात करा गया है, देख सकते हैं आप लोग। वो लड़की दोनों कौन है सो देखिए, पहली लड़की है यहाँ पर आप देख सकते हैं सरिता। सरिता ने सात दिनों तक क्या कर लिया भाई साहब, पुस्तक रख ली। तो सात दिन तक पुस्तक रखी, सात दिन को हम तीन दिन या प्लस चार दिन बोल सकते हैं कि नहीं? बोलेंगे यस सर। सात दिन को तो हम तीन दिन और प्लस चार दिन आराम से इसको हम लिख सकते हैं। तो बताइए कि तीन दिन का किराया कितना है? तीन दिन का किराया कितना है? एक्स रुपया है, क्योंकि क्योंकि तीन दिन का तो किराया नियत किराया कहलाएगा ना, जो कि जो कि किताब के जो भंडार वाले हैं, यानी कि पुस्तक भंडार है, यानी कि सीधा उसको कह लीजिए कि पुस्तकालय है, तीन दिन का किराया वो फिक्स करके रखा है। तो सात दिन जो रखी पुस्तक, वो सात दिन को तीन दिन प्लस चार दिन बोल सकते हैं। तो तीन दिन का किराया आप क्वेश्चन में देख सकते हैं कि एक्स रुपया है। तीन दिन के किराया को नियत किराया बोला गया है, तो नियत किराया एक्स रुपया है। कितना रुपया है? एक्स रुपया। और इसमें जोड़ना होगा चार दिन का किराया, जोड़ना होगा चार दिन का किराया। चार दिन फालतू उसने रख लिया, तीन दिन तो रखना ही रखना था जिसके लिए नियत किराया देना पड़ता, और चार दिन उसने फालतू रख लिया क्योंकि टोटल इसने सात दिन रखा है। तो अब बताइए कि भाई साहब प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया वाई रुपया है, यानी कि एक दिन एक्स्ट्रा रखने का किराया वाई रुपया है, तो चार दिन एक्स्ट्रा रखने का किराया कितना होगा? चार वाई होगा। कितना होगा? चार वाई। चार से गुना कर देंगे इसको, और इसको मिला करके उसे सत्ताईस रुपया देना पड़ता है, यानी कि तीन दिन का किराया प्लस चार दिन का किराया जोड़ करके उसको सत्ताईस रुपया देना पड़ता है।
यही है शुद्ध समीकरण वन। और पुनः देख लीजिए क्वेश्चन में कुछ और बोला गया है। पुनः एक दूसरा लड़की के बारे में भी बात किया गया है जिसका नाम है सूसी। सूसी जाती है और पाँच दिन तक किताब रख लेती है। लो भाई, पाँच दिन तक वो क्या कर लेती है, किताब रख लेती है। और पाँच दिन तक किताब जब रखती है तो उसको इक्कीस रुपया देना पड़ता है। कितना रुपया देना पड़ता है, देख सकते हैं इक्कीस रुपया। अब आप बताइए कि पाँच दिन को हम तीन दिन और प्लस दो दिन लिखेंगे, ठीक है। तो पाँच दिन में तीन दिन का किराया तो इसको एक्स रुपया लगेगा, तीन दिन का किराया कितना लगेगा, एक्स लगेगा, और प्लस में दो अतिरिक्त दिन का किराया देना होगा। एक अतिरिक्त दिन का किराया वाई है तो दो अतिरिक्त दिन का किराया दो वाई होगा और बराबर में आपका इक्कीस हो जाएगा, क्योंकि इसको इक्कीस रुपया ही देना होता है। इसका नाम दे देंगे आप समीकरण दो। और अब आप देख सकते हैं कि दो बहुत ही अच्छा वाला समीकरण आपको मिल चुका है और इसी दोनों समीकरण को आप क्या कर लेंगे, हल कर लेंगे, आपको आराम से जो है आंसर मिल जाएगा। तो हम विलोपन विधि से हल करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन में पहले ही बोला था कि विलोपन विधि से हल करना। तो हम करेंगे क्या, देखिए समीकरण एक में से समीकरण दो को घटा देंगे, क्योंकि समीकरण एक में सब कुछ ज़्यादा ज़्यादा है और समीकरण दो में सब कुछ कम कम है। घटा लेने से क्या होगा कि x x कट जाएगा। ये देख सकते हैं समीकरण एक में भी x, समीकरण दो में भी x। तो हम यहाँ पर ही एक लाइन लिख देते हैं, लिखते हैं समीकरण एक माइनस दो करने पर, समीकरण एक माइनस दो करने पर, एक माइनस दो करने पर, इसी चीज़ों को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाने पर। तो दोनों लंबा चौड़ा कौन लिखेगा, मैथमेटिकल यूज कीजिए। समीकरण एक आपके पास है x प्लस चार वाई बराबर सत्ताईस, x प्लस चार वाई और बराबर सत्ताईस है तो सत्ताईस लिख लेंगे। और फिर समीकरण दो है x प्लस दो वाई बराबर इक्कीस, x प्लस दो वाई बराबर इक्कीस है। चूंकि हमें घटाना है तो नीचे का चिन्ह सब बदल जाएगा, तो यही करेंगे। देखो भाई, ये प्लस एक्स माइनस एक्स हो जाएगा, ये प्लस माइनस और ये भी प्लस हो जाएगा माइनस। घटाइएगा तो ये प्लस एक्स और माइनस एक्स कैंसिल हो जाएगा। कैंसिल होने के बाद क्या बचा इधर, चार वाई में से दो वाई घटाएंगे तो आपको मिलेगा दो वाई, ठीक। सत्ताईस में से इक्कीस घटाएंगे तो मिलेगा आपको छः, कितना मिलेगा छः, और फिर इस दो से छः को भाग दीजिएगा तो मिलेगा तीन, यानी कि y का मान आपको मिल गया तीन। Y का मान कितना मिला, तो y का मान तीन। आप समीकरण एक या फिर समीकरण दो में रख दीजिए, आपको x का मान मिल जाएगा। तो लिखेंगे समीकरण एक में ही रख देते हैं, समीकरण एक में y बराबर तीन रखने पर, यहाँ लिख देते हैं, लिखेंगे समीकरण एक में, समीकरण एक में y बराबर तीन रखने पर, y बराबर तीन रखने पर, तो रखिए समीकरण एक में। समीकरण एक है x प्लस चार वाई बराबर सत्ताईस, x प्लस चार वाई बराबर सत्ताईस, x प्लस चार वाई और बराबर सत्ताईस है। इसमें y के जगह पर आपको रखना है तीन, तो ये तो x है प्लस चार वाई, y का वैल्यू तीन और दाहिने में सत्ताईस तो सत्ताईस लेंगे। फिर आप इसको सॉल्व करेंगे तो x प्लस चार तिया हो जाएगा बारह, दाहिने में हो जाएगा सत्ताईस। फिर क्या होगा, तो फिर x बराबर दाहिने में सत्ताईस है, बारह दाहिने जाएगा तो माइनस बारह होगा। फिर आपको x बराबर मिल गया सत्ताईस माइनस बारह, सात में से आप दो घटाएंगे तो पाँच, तो ये हो जाएगा पंद्रह। कितना हो जाएगा पंद्रह। तो अतः आपको x का वैल्यू मिल गया पंद्रह। अतः x बराबर आपको मिल गया पंद्रह और y का जो वैल्यू मिला वो आप देख सकते हैं, वो कहाँ गया y का वैल्यू भाई तीन, y का वैल्यू तीन मिला। तो y का वैल्यू यहाँ पर आप लिख देंगे तीन, ये आपका फाइनल क्या हो जाएगा आंसर होगा। X बराबर पंद्रह का मतलब है कि तीन दिन का किराया पंद्रह रुपया है और एक दिन फालतू रखने का किराया तीन रुपया है। ये आपके फाइनल क्या हो जाएंगे आंसर हो जाएंगे। इस तरीका से आपका विलोपन विधि भी क्या हो जाता है कंप्लीट हो जाता है। मिलेंगे हम लोग फिर अगले क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए। Thank you so much, good bye, take care.